Hello friends, welcome to English literature. Friends, here we are going to discuss our most important topic that is gerund. जैसा कि आपको पता है कि जो gerund है वो आपके एग्जाम में काफ़ी टाइम्स पूछा जाता है, चाहे हमारा कोई भी एग्जाम हो, TGT PGT htet exam हो या हमारा स्क्रीनिंग एग्जाम हो, तो यहाँ से क्वेश्चन है वो हर कम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये हमारी क्लास रहेगी फ्रेंड्स, जिसमें हम gerund है उसका हमें कैसे पता चले कि ये gerund है, ये नाउन का काम कर रहा है, जबकि हमें पता है कि gerund और जो हमारी कंटिन्यूस टेंस होता है, present continuous tense means V one plus I N G होती है, उसकी एक जैसी फॉर्म होती है, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स इनमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है because of gerund है वो एज ए सब्जेक्ट नाउन के अकॉर्डिंग काम करता है, नाउन जैसे काम करता है, और जो हमारी वर्ब होती है V one plus I N G वो एक वर्बल काम करती है, ओनली वर्ब का काम करती है। और जो gerund है इसको फ्रेंड्स हम वर्बल नाउन भी बोलते हैं। आपसे पूछ लिया जाए कि which is verbal noun, तो हमारा जो gerund होगा वो ही हमारा क्या होगा, वर्बल नाउन होगा। तो फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक दो टॉपिक और बचते हैं आपके English grammar के, बाकी कंप्लीट हो चुकी है ग्रामर। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हो, जो अलग से प्लेलिस्ट बनाई हुई है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम देख लेते हैं कि जो gerund है उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि वर्ब क्या होती है और वर्ब और gerund में क्या डिफरेंस होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ब है उसकी डेफिनेशन लिखी गई है। Verb is a word that denotes an action, stage, position of a thing और ए पर्सन। कोई भी पर्सन है, कोई भी थिंग है, उसकी स्टेज को शो करती है वर्ब, उसके एक्शन को शो करती है और पोजीशन को शो करती है। मीन्स जो नाउन होता है, प्रोनाउन होता है, वो कोई काम करता है, वही हमारी क्या होती है, वर्ब होती है। किसी भी प्रकार का काम, जैसे खाना पीना, सोना, बैठना उठना, चलना फिरना, गाना बजाना, रोना, ये सारे भी हमारे क्या हैं, वर्ब हैं। मीन्स एक्शन है, काम है, और इनको हम वर्ब कहते हैं। अब बात कर लेते हैं कि gerund क्या होता है। तो gerund होता है फ्रेंड्स हमारा नाउन। gerund हमारा क्या होता है, नाउन होता है, जिसकी जो फॉर्म होती है वो क्या होती है, V one plus I N G होती है, ठीक है। और परंतु ये जो gerund होता है ये कै, ये कैसे काम करता है, as a noun, as a subject काम करता है किसी भी सेंटेंस में, ठीक है। अब चलते हैं कि वर्ब हैं, क्योंकि फ्रेंड्स gerund को क्लियर करने से पहले हमें वर्ब के बारे में पता होना चाहिए। तो वर्ब है उसके कितने टाइप्स हैं, वर्ब के बेसिकली दो टाइप्स हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कि डेफिनेट वर्ब और इनडेफिनेट वर्ब। तो यहाँ पे डेफिनेट वर्ब की बात करते हैं तो जैसे कि हमारा नाम से ही दिखाई देता है, जैसे डेफिनेट आर्टिकल है, दी है, जो कि क्या करता है, एक पर्टिकुलर चीज़ को शो करता है, आगे की नंबर जेंडर से उसका कोई मतलब नहीं होता है। वैसे ही जो हमारी डेफिनेट वर्ब होती है फ्रेंड्स, ठीक है, इसमें क्या होता है, ये हमारी चेंज होती रहती है, ठीक है। कैसे चेंज होती रहती है? चेंज होती रहती है जैसे कि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, टेंस के अकॉर्डिंग और नंबर के अकॉर्डिंग। फॉर एग्जांपल एक बार देखना, बात कर रहे हैं हम डेफिनेट वर्ब की, जो कि सब्जेक्ट वर्ब, सब्जेक्ट टेंस और नंबर के अकॉर्डिंग चेंज होती है। जैसे देखना, ही राइट्स ए लेटर, तो यहाँ पे हमारी वर्ब क्या है, यह वर्ब है हमारी राइट, और इसको हमारे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग सिंगुलर बना दिया, ठीक है। एस और ई एस लगाने से हमें पता चलता है कि वर्ब है वो सिंगुलर है। अब दूसरा सेंटेंस देखना एक बार, आई राइट ए लेटर, तो यहाँ पे आई के साथ प्लूरल वर्ब लगती है, तो यहाँ पे एस है वो हटा दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो वर्ब है वो फिर से चेंज हुई है। अब देखो ही रोट ए लेटर, यहाँ पे हमारा टेंस बदल दिया तो वर्ब की सेकंड फॉर्म आ गई, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है कि जो हमारे डेफिनेट वर्ब होती है उसमें जो वर्ब होती है वो नाउन के साथ ही साथ हमारे जो नंबर और आ, कह सकते हैं कि टेंस के अकॉर्डिंग वो चेंज हो जाती है। ये आपको होप सो आपको ये पता भी होगा। अब देख लेते हैं जो दूसरी वर्ब है इनडेफिनेट। इनडेफिनेट क्या होता है friends? Does not change according to its subject, tense और नंबर। जो ये हमारी इनडेफिनेट होती है, जो क्या होती है, जो चेंज नहीं होती है, वो न तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगी, न ही टेंस के अकॉर्डिंग और न ही नंबर के अकॉर्डिंग। एग्जाम्पल्स देखना, ही वांट्स टू राइट। अब देखो ये वर्ब है, ये चेंज नहीं हो रही है, ये हमारी डेफिनेट वर्ब है, ये चेंज होती रहेगी, लेकिन ये वर्ब है टू इन्फिनेटिव, ये चेंज नहीं होती है। जैसे हमारा यहाँ पे सिंगुलर है तो यहाँ वाली तो चेंज हो गई, सिंगुलर वर्ब आ गई, लेकिन ये वाली सेम है। आगे देखो यहाँ पे आई है जो कि हम प्लूरल में रखते हैं, इसमें जो ये वाली वर्ब चेंज हो गई, लेकिन ये वाली एज it is है। फिर देखो ही वांटेड टू राइट, यहाँ पे टेंस हमने चेंज कर दिया, लेकिन हमारी वर्ब है वो वैसे की वैसे है। तो इनडेफिनेट जो वर्ब होती है ना फ्रेंड्स, वो चेंज नहीं होती हैं, जबकि जो डेफिनेट वर्ब होती हैं वो चेंज हो जाती हैं। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट पे, इनडेफ इनफाइनाइट वर्ब। ठीक है, ये मैं क्या बोल रही हूँ, इनडेफिनेट इनफाइनाइट वर्ब होती हैं फ्रेंड्स। ये टू प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की होती हैं। एक तो होता है टू इन्फिनेटिव, जैसा कि हमारे ये वाली वर्ब है, और एक होता है बेयर इन्फिनेटिव। तो बेयर इन्फिनेटिव में क्या होगा, टू नहीं होगा, और टू इन्फिनेटिव में टू होगा। ठीक है, तो आपसे पूछ लिया जाए कि इनडेफिनेट इनफाइनाइट वर्ब कितने प्रकार की होती हैं, तो दो प्रकार की होती हैं। अब चलते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर कि जैसा कि आपको पता है कि जो gerund होता है वो क्या होता है, V one plus I N G हमारी फॉर्म में लिखा जाता है। gerund जो कि काम करता है सब्जेक्ट का, ऑब्जेक्ट का और नाउन प्रोनाउन का। ठीक है, नाउन प्रोनाउन हम इसलिए कहते हैं कि जो सब्जेक्ट का काम करता हो या तो नाउन होगा, ठीक है, या प्रोनाउन होगा। वैसे हम बात करें तो gerund एक वर्ब भी होती है, लेकिन ये काम करता है सब्जेक्ट का। ठीक है, तो यहाँ पे देखो V one plus I N G work as noun, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, ठीक है। किसी भी सेंटेंस में या तो वो सब्जेक्ट होगा या ऑब्जेक्ट होगा या सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट या ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ऐसे होगा। तो एज ए सब्जेक्ट, यहाँ पे मैंने लिखा कि एज ए सब्जेक्ट ये कैसे काम करता है। तो यहाँ पे देखो एग्जाम्पल से हम समझेंगे। Swimming is a good exercise. तो सब्जेक्ट क्या होता है फ्रेंड्स? सब्जेक्ट वही होगा जिसके बारे में बात की जाए या जो काम किया जाए, ठीक है, या जो काम करता है सेंटेंस में। तो यहाँ पे बात किसके बारे में हो रही है? स्विमिंग के बारे में। तो ये यहाँ पे सब्जेक्ट बनाना, तो इसलिए हमारा जो सेंटेंस है वो क्या है? Swimming is a good exercise. भी स्विमिंग है वो एक अच्छी एक्सरसाइज है, ठीक है। तो यहाँ पे एज ए सब्जेक्ट का ये काम करता है। दूसरा है रीडिंग is my hobby. यहाँ पे रीडिंग के बारे में बात हो रही है, जिसके बारे में बात की जाए या जो बात करे वो हमारा क्या होता है? सब्जेक्ट होता है। तो यहाँ पे दोनों ही हमारे सब्जेक्ट हैं। कोई भी सेंटेंस हो सकता है, जैसे walking is an good exer an good an exercise, ठीक है, वॉकिंग is an exercise ऐसे भी हम बोल सकते हैं। तो जिस भी I N G की फॉर्म है, V one plus I N G है और उसी के बारे में बात हो रही है, तो वो हमारा क्या बन जाता है? gerund बन जाता है, ठीक है। अब चलते हैं दूसरी टाइप के ऊपर कि कैसे ये काम करता है। दूसरा हमारा टाइप रहेगा work as a object, work as an object. He likes reading novels. अब देखो he likes ये वर्ब है, ये हमारी क्या है? चेंज होती रहती है, डेफिनेट वर्ब है। और रीडिंग नॉवेल्स कि उसको नॉवल पढ़ना पसंद है। अब किसके बारे में बात हुई? नॉवल पढ़ने के बारे में, फिर से पढ़ने के बारे में भी है, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है? ही, और ये हमारा क्या है? ऑब्जेक्ट है, ठीक है। स्टॉप टॉकिंग, अब देखो ये हमारी वर्ब है, इसमें सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है, यहाँ ओनली क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो स्टॉप टॉकिंग, यहाँ टॉकिंग के बारे में बात हो रही है कि भाई टॉकिंग को बंद करो, ठीक है। आगे है आई इंजॉइंग फ्लाइंग काइट। अब देखो मुझे इंजॉय आता है, किसमें इंजॉय आता है? काइट उड़ाने में। काइट है ये भी हमारा क्या है? ऑब्जेक्ट है, लेकिन ये हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये पता होना चाहिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, as a complement of verb, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या देखा था कि भाई जो ऑब्जेक्ट के रूप में भी I N G की फॉर्म में वर्ब है वो काम करती है, जो कि हमारा gerund कहलाती है। यहाँ देखता सीइंग is believing. अब देखो सीइंग है, इससे ये रिलेट करता है, ठीक है, कि भाई जो देखेंगे उसी पे विश्वास किया जाएगा। तो यहाँ पे ये हमारा क्या है? ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, सॉरी सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है या वर्ब कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है, वर्ब है, इसको ये डिनोट करता है।
His passion is driving, यहाँ से फिर से किसके बारे में बात की गई है, जो is driving, कि भाई क्या है उसका पैशन, ड्राइविंग करना, ठीक है। वर्ब कॉम्प्ल-, वर्ब कॉम्प्लीमेंट के रूप में ये काम करता है। आगे चलते हैं हमारे नेक्स्ट के ऊपर। देखो फ्रेंड्स, ये कुछ वर्ब हैं, आप इनको लिख भी सकते हो और लर्न भी कर सकते हो। जिस भी सेंटेंस में इस प्रकार की वर्ब आ जाती है तो वहाँ पे क्या आएगा, हमारा gerund आएगा, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे देखो एडमिट इसने दिया है तो ही एडमिटेड चीटिंग मी, तो यहाँ पे ऑलवेज क्या आएगा, gerund ही आएगा। ये कुछ हम कह सकते हैं कि फिक्स्ड, अ, वर्ब होती हैं जिनके बाद क्या आता है, gerund ही आता है। दूसरा है अप्रिशिएट करना। अप्रिशिएट के बाद भी देखो हमारी वर्ब आई टॉक, तो इसको हमने gerund में चेंज किया। ये हमारा gerund है, ये ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ऑब्जेक्ट वाला gerund है। अवॉइड, अवॉइड के बाद भी क्या है, फिर से हमारा ट्रैवलिंग है। तो यहाँ पे ये कुछ कम कन्फर्म है फ्रेंड्स, इन वर्ब्स के बाद क्या आता है, ऑलवेज gerund ही आता है। ये सारे के सारे जितने भी मैंने यहाँ पे, अ, मेंशन कर रखे हैं तो उनके बारे में आपको लर्न करना है कि भाई इनके बाद क्या आएगा, हमारा gerund ही आएगा। देखो टॉलरेट के बाद भी बीइंग, बी की I N G form लगा दी इसने, ठीक है। सजेस्ट, सजेस्ट के बाद क्या लगा दिया, स्टेइंग लगा दिया। मीन्स ये वाली वर्ब तो वही रहेगी, लेकिन आगे कोई भी वर्ब आए वो gerund की फॉर्म में आएगी। जैसे postpone, parasite, recommend, regret, resent, resist, risk, ठीक है। तो ये सारे आपको लर्न करने हैं। आगे है सेकंड जो रूल रहता है फ्रेंड्स, ये लूसेंट की बुक से मैंने स्क्रीनशॉट लिए हैं आपके लिए। यहाँ पे देखना ये वर्ब हैं और इनके बाद क्या आती है, प्रीपोजिशन आती है और फिर उसके बाद gerund आएगा। सेंटेंस कोई भी हो हमारा, ठीक है, उसके बाद क्या आएगा, gerund आएगा। आगे कोई भी वर्ब हो उसको हम gerund फॉर्म में ही लिखेंगे, मीन्स नाउन की फॉर्म में ही लिखेंगे। जैसे excel plus in, excuse plus for और परसिस्ट, ये सारे ही, सारे ही आपको ध्यान में रखने हैं। देखना, देखो ये कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कृष्णा लुक फॉरवर्ड टू, अब फॉरवर्ड है, इसके बाद क्या आया, मीटिंग आया। देखना ऊपर फॉरवर्ड होगा, देखो ये रहा look forward to, look forward to, ठीक है। तो ऐसे करके कोई भी हमारा ये वर्ब आपको दिखाई देती हैं तो उनके बाद क्या आएगा, वर्ब प्लस प्रीपोजिशन। पहले ओनली वर्ब थे, ये प्रीपोजिशन को साथ लिए हुए हैं और इनके बाद क्या आता है, gerund आता है जैसे, ठीक है। आगे देखना, he prevented me from going out at night. अब देखो प्रिवेंट फ्रॉम, इसके बाद क्या है हमारा gerund, ठीक है। तो इनसे आपको क्या भी रखना है, अगर आपसे पूछ लिया जब ये क्या है तो ये हमारा gerund है, ठीक है। अंडरलाइन वर्ड क्या है तो ये हमारा gerund होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। देखो ये वर्ब हैं, इनमें से क्या कहता है कि इनके बाद gerund भी आ सकता है और इनफाइनाइट भी आ सकता है। इनफाइनाइट क्या होता है, to plus verb V one, ठीक है, टू प्लस we one होता है, उसको हम इनफाइनाइट कहते हैं या टू इन्फिनिटिव भी कहते हैं, टू इन्फिनिटिव, ठीक है। तो बिगेन है, बिगेन के बाद हम प्लेइंग gerund भी लगा सकते हैं और टू प्ले भी लगा सकते हैं। छूट है, दोनों ही सेंटेंस हमारे ठीक रहेंगे। जैसे हेट है, हेट के बाद हम गेटिंग भी लगा दिया और टू गेट भी लगा दिया। तो ये भी जो टेबल है आपको लर्न करनी है फ्रेंड्स, ठीक है। प्रीफर के बाद भी हम क्या लगा सकते हैं, जो हम gerund भी लगा सकते हैं और टू प्लस we one भी लगा सकते हैं। अब देखो एक्सरसाइज मैंने राइट डाउन की है आपके लिए, एक बार देखना। हमारा फर्स्ट सेंटेंस है फ्रेंड्स, एक बार देखना, ही is fond of. अब देखो ही is fond of, तो यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, फॉन्ड ऑफ है, उसके बाद क्या आएगा हमारा, जैसे यहाँ पे वही सेंटेंस है, ये हमारी हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब हो, और यहाँ पे बात हो रही है डांसिंग के बारे में, तो वह है किसका फॉन्ड ऑफ है, मीन्स किसका शौकीन है, डांसिंग का फॉन्ड ऑफ है। मीन्स अगर हम किसी न, के बारे में बात करते हैं तो वो ऑलवेज क्या होता है, हमारा नाउन ही होता है, मीन्स हमारा सब्जेक्ट ही होता है, और सब्जेक्ट ही काम करता है और सब्जेक्ट के बारे में बोला जाता है, ठीक है। ही I went dash see my elder brother, यहाँ पे देखना फ्रेंड्स, यहाँ पे टू इन्फिनिटिव आएगा, ठीक है। टू इन्फिनिटिव क्या आ गया, टू सी, ठीक है। आगे चलते हैं, I prefer, देखो प्रीफर के साथ इसने बताया था कि दोनों कम कर सकते हैं, टू प्ले भी कर सकते हैं और टू रीड भी कर सकते हैं, और यहाँ पे प्लेइंग और दोनों ही हमारे बिल्कुल ठीक रहेंगे, ठीक है। gerund भी लगा सकते हैं और टू प्लस we one भी लगा सकते हैं। They stop talking, अब देखो टॉकिंग आएगा यहाँ पे। आगे चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, he was congratulated on. अब देखो ऑन वाला सेंटेंस है तो यहाँ पे हमारा क्या आएगा, I N G है। कॉन्ग्रेचुलेट प्लस ऑन मीन्स क्या था, ये वर्ब दे दी और ये हमारी प्रीपोजिशन दे दी, तो आगे क्या आना है हमारा, gerund आना है। आगे करते हैं, the work is going dash more difficult than I expected. तो यहाँ पे क्या आएगा फ्रेंड्स, गोइंग हमारा फिर से पहले से ही लगा रखा है तो टू भी आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, to be means to infinitive आ जाएगा। आगे है one should try to understand, try to understand ही होता है always. It is no use asking him to stay, means उससे पूछने का कोई भी मतलब नहीं है कि वो यहाँ पे ठहरे। तो यहाँ पे पूछने का है ना, तो ये हमारा gerund का काम करेगा, आस्किंग लग जाएगा यहाँ पे। आगे है I am confident of, confident of है उसके साथ क्या आएगा, gerund आएगा। I am looking to meeting, looking to के बाद भी हमारा क्या आएगा, gerund ही आएगा। तो ये फ्रेंड्स वो वर्ब आप कर लेते हो तो इजीली आप कवर कर पाओगे हमारे gerund का। और अग, अग, अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा हमारा पार्टिसिपल का। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद मैं कोशिश करूँगी एक आपके लिए सिक्सटी मार्क्स का मॉक टेस्ट लेके आऊँ, जो कि हमारे एनसीईआरटी और साथ ही साथ हमारे ग्रामर या फिर हमारी Pedagogy से रिलेटेड टॉपिक उसमें मैं क्वेश्चंस उसमें मैं दूँ। तो इसी के साथ have a good day and best of luck.